हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो B.ED और DELED छात्रों को एक बहुत बड़ी जो है खुशखबरी यहाँ पर मिल चुकी है। सत्तर हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी होने वाला है। कहाँ की बात है, कौन-कौन अप्लाई करेगा, उन सभी चीज़ों पर हम लोग बात करेंगे। साथ ही साथ bpsc tre का अभी जो है एक पूरक रिजल्ट आएगा, जैसा कि कल बीपीएससी चेयरमैन ने ट्वीट के माध्यम से जानकारी दी है, उसी को लेकर के आज न्यूज़पेपर में भी अपडेट है, इसको भी हम लोग देखेंगे। यूपी में lt grade भर्ती के विज्ञापन को लेकर के भी सूचना है, उसको भी देखेंगे। और UPPSC की तरफ से राज्य कृषि सेवा भर्ती का जो विज्ञापन है उस पर काम चल रहा है, उस पर भी हम लोग देखेंगे। तो फिलहाल अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज आप चैनल को subscribe करके बेल आइकन को आप जरूर दबा दें, जिससे आपको इसी प्रकार की अपडेट मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे, आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो हम बात करेंगे UPPSC की तरफ से राज्य कृषि सेवा भर्ती को लेकर के। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग सम्मिलित राज्य कृषि सेवा भर्ती का विज्ञापन जारी करने की तैयारी कर रहा है। आयोग ने तीन साल पहले दिसंबर दो हज़ार बाईस में पाँच सौ चौंसठ पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया था। इसके बाद इन पदों पर कोई भर्ती नहीं हुई है। आयोग ने अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार तेईस को सूचना जारी की थी कि सम्मिलित राज्य कृषि सेवा परीक्षा, अपर निजी सचिव एपीएस, समीक्षा अधिकारी आरओ और एआरओ की भर्ती संभावित है। ऐसे में अभ्यर्थी वन टाइम रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूर्ण कर ले, क्योंकि आयोग की सभी भर्तियों में आवेदन के लिए ओटीआर करना जो है अनिवार्य कर दिया गया है। और अभ्यर्थियों को अब सम्मिलित राज्य कृषि सेवा भर्ती के विज्ञापन का इंतजार है। पहले यह भर्ती पीसीएस की परीक्षा के माध्यम से होती थी, लेकिन राज्य कृषि सेवा में पदों की संख्या सीमित होती थी। सो राज्य कृषि सेवा का अलग से गठन करके पिछले विज्ञापन में इस भर्ती के लिए अलग परीक्षा कराने का निर्णय लिया गया था। सूत्रों के मुताबिक आयोग को राज्य कृषि सेवा के पदों का अधियाचन प्राप्त हो चुका है और जल्द ही इस भर्ती का जो है विज्ञापन का जारी किया जा सकता है। तो आप सभी लोगों को बता दें कि इसका अधियाचन जो है मिल चुका है और इसका जो इसकी जो भर्ती है वो आपको जल्द से जल्द देखने को मिल जाएगी। ठीक है, तो ये चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं। हालांकि इसमें पदों की संख्या नहीं बताया गया है कि लगभग कितने पद आएंगे, बट उम्मीद है कि तकरीबन पाँच सौ पद से ऊपर ही जो है इसमें वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो ये एक बड़ी भर्ती जो है आने जा रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली अपडेट है सत्तर हजार पदों पर शिक्षक भर्ती। आपको हम बता दें कि बिहार सरकार इस समय शिक्षकों की भर्ती जो है बम्पर तरीके से कर रही है। एक लाख दस हजार पदों पर शिक्षक भर्ती कर चुकी है। सत्तर हजार पदों पर जो यहाँ पर शिक्षक भर्ती होने वाले उसका अधियाचन कल जो है भेज दिया गया है। यानी जरूरी है कि एक हफ्ते के अंदर हो सकता है कि इसका विज्ञापन भी जारी किया जा सके। यहाँ पर देखो लिखा है कि राज्य में शिक्षकों के करीब सत्तर रिक्त सत्तर हजार रिक्त पदों पर जल्द बहाली होगी। शिक्षा विभाग ने शिक्षक भर्ती के अगले चरण में इन सत्तर हजार पदों पर नियुक्ति के लिए सामान्य प्रशासन विभाग को बुधवार को, बुधवार यानी कल जो है अधियाचन भेज दिया गया है। सामान्य प्रशासन विभाग के माध्यम से अधियाचन बिहार लोक सेवा आयोग को भेजी जाएगी। मध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के शिक्षकों की नियुक्ति इस चरण में होनी है। इनमें माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षकों के सैंतीस हजार सात सौ दस पद हैं। वहीं मध्य विद्यालय के शिक्षकों के इकतीस हजार नौ सौ।
पद हैं, ठीक है। और ये भी बताया जा रहा है कि अभी इसमें दस हज़ार जो चालीस हज़ार पद हैं वो भी जोड़ा जा सकता है, तो एक लाख दस हज़ार पदों पर भी भर्ती जो है ये देखने को मिल सकती है। तो कल जो है यानी बुधवार को इसका अधियाचन भेज दिया गया है, तो उम्मीद है कि सात दिन के अंदर इसका विज्ञापन जो है जारी हो जाएगा, क्योंकि बीपीएससी हुआ या बिहार सरकार ये इन भर्तियों में लेट नहीं लगा रही है। आपने देखा कि कल ही जैसे चेयरमैन ने बताया कि हम कटाप जारी करने वाले हैं, शाम को ही कटाप जारी होगा। तो ऐसे में अगर अधियाचन भेजा जा चुका है तो बस समझ लीजिए कि विज्ञापन अब आपका जो है बिल्कुल आ नहीं जाना है। तो यहाँ पर लिखा भी की है कि सैंतीस हज़ार सात सौ पदों पर माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के हैं, वहीं पर इकतीस हज़ार नौ सौ बयासी पद जो है यहाँ पर मध्य विद्यालय शिक्षकों के हैं। तो अच्छी खासी वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है। वहीं पर एक बड़ी अपडेट और भी आई है कि अभी जारी शिक्षक नियुक्ति के रिक्त पदों को पूरक परिणामों से भरा जाएगा। आपको बता दें कि बहत्तर हज़ार पदों पर प्राथमिक में अगर हम बात करें तो बहत्तर हज़ार जो यहाँ पर बच्चे हैं उनको सेलेक्ट किया गया था। बट हुआ क्या कि उसमें से बहुत सारे छात्र हैं जो सीटेट फेल थे या बहुत सारे लोगों के डॉक्यूमेंट सही नहीं थे, कुछ लोग गलती से बीएड वालों का भी रिजल्ट आ गया था, तो इन लोगों को बाहर किया जा रहा है और अब जो है एक दूसरा रिजल्ट जो है जारी करने की तैयारी की जा रही है। तो यहाँ पर बताया गया कि बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा के हाल में जारी रिजल्ट के संबंध में बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने बुधवार को बड़ा बयान दिया है। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर कर उन्होंने बताया कि रिक्तियों को भरने के लिए एक या अधिक परिणाम जारी होंगे। उन्होंने कहा कि बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा परिणाम को कई स्तरों में जांच परख रहा है ताकि अयोग्य उम्मीदवारों को उम्मीदवारों को बाहर किया जा सके, इसलिए सभी घोषित परिणाम सशर्त हैं। जांच परख के बाद जो रिक्तियां आएंगी उन्हें एक या अधिक पूरक पूरक परिणामों से भरा जाएगा। इस बीच शिक्षक भर्ती परीक्षा कटाप और अयोग्य उम्मीदवारों की सूची भी घोषित कर दी गई है। तो ये चीज़ें आप देख सकते हैं कि एक लाख बीस हज़ार तीन सौ छत्तीस शिक्षकों के दो नवंबर से औपबंधिक रूप से नियुक्ति पत्र भी जो है यहाँ पर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये एक बड़ी अपडेट यहाँ से निकल कर आ चुकी है। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ, बात करते हैं यहाँ पर यूपीपीएससी में आपको पता कि बहुत सारी भर्तियां ऐसी हैं जो अर्हता विवाद को लेकर के फंसी हुई हैं। ऐसे में उनहत्तर सौ सत्तर पदों की जो भर्ती प्रक्रिया उसको चालू करने की बात यहाँ पर की जा रही है। और आपको बता दें यूपीपीएससी की तरफ से ही lt grade शिक्षक भर्ती भी होने वाली है, वो भी जो है अर्हता विवाद के कारण ही फंसी हुई है। लेकिन अब आप लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब जो है यहाँ पर यूपीपीएससी इन सभी मामले को सुलझा रहा है और जो है भर्ती प्रक्रिया शुरू करने की तैयारी में। यहाँ पर बताया गया है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग योग्यता के विवाद में फंसे उनहत्तर सौ सत्तर पदों पर भर्ती प्रक्रिया जल्द शुरू करने जा रहा है। कार्मिक विभाग ने विभागाध्यक्षों को ऐसे प्रस्तावों को संशोधित करते हुए आयोग को भेजने का निर्देश जो है दे दिया है। प्रदेश में समूह गा व घ के पदों पर भर्ती का अधिकार उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास है। समूह का व ख के पदों पर भर्ती उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग करता है। स्नातक की समकक्षता को लेकर स्थिति साफ न होने पर लोक सेवा आयोग ने उनहत्तर सौ सत्तर पदों पर भर्ती संबंधी मिले प्रस्तावों को संबंधित विभागों को वापस कर दिया था। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में पिछले दिनों भर्ती आयोगों और बोर्ड अध्यक्षों की बैठक हुई थी। इसमें भर्ती प्रक्रिया में तेजी लाने का निर्देश दिया गया था। आयोगों और बोर्डों को निर्देश दिया गया कि उनके यहाँ जितने भी पदों का प्रस्ताव पहुंच चुके हैं उनके विज्ञापन निकालते हुए आवेदन लेना जो है शुरू कर दिया जाए। तो फिलहाल ये है कि जो समकक्षता का मामला है वो भी उठा था, तो लोक सेवा आयोग ने बताया था कि स्थिति स्पष्ट न होने से कुल इक्यावन प्रस्ताव वापस किए गए हैं, जिनमें उनहत्तर सौ सत्तर हैं पद हैं। कार्मिक विभाग ने स्नातक की समकक्षता तय कर दी है। विभागाध्यक्षों को निर्देश दिया है कि ऐसे जितने भी प्रस्ताव वापस मिले हैं उन्हें संशोधित करते हुए लोक सेवा आयोग को भेज दिए जाएं। तो कुल मिलाकर यह कि भाई लगी तो है, यहाँ पर आयोग लगा हुआ है कि जल्द से जल्द विवाद यहाँ पर सॉल्व हो जाए और जल्द से जल्द UPPSC से जितनी भी भर्तियाँ यहाँ पर फंसी हुई हैं, आप यहाँ देख सकते हैं इक्यावन अधियाचन को जो है यहाँ पर वापस किया गया है। तो यहाँ पर चीज़ें जो है यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि lt grade की विज्ञापन भी आपको जल्द देखने को मिल सकता है। थोड़ा टाइम जरूर लगेगा बट विज्ञापन आपको जल्द देखने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप सभी लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर इतनी सारी इंपॉर्टेंट अपडेट है। बाकी बीपीएससी की तरफ से आपको हम बता दें, कल जो है यहाँ पर ट्वीट के माध्यम से बताया गया है कि अभी जो इसका एक और पूरक रिजल्ट आएगा तो उसके लिए भी आप लोगों को इंतजार करना होगा, ठीक है। इसमें हो सकता है कि अभी कट ऑफ डाउन हो और अगर जो बच्चे एक नंबर दो नंबर से रह गए हैं उन लोगों का अभी भी रिजल्ट में नाम आ सकता है। बाकी जो लोग ज़्यादा नंबर से पीछे हो आपको परेशान नहीं होना है। तकरीबन बत्तीस से तैंतीस हज़ार पदों पर जो है वैकेंसी आ रही है एडेड जूनियर में, तो आप लोग जूनियर यानी सिक्स टू एट की मैं बात करता हूँ, तो सिक्स टू एट की आप लोग तैयारी करते रहे। अच्छी खासी वैकेंसी है, आप लोग अपने सब्जेक्ट के हिसाब से जो भी आपका है उस हिसाब से आप लोग तैयारी करते रहिए, ताकि ये जो एक बड़ी भर्ती आ रही है इसको जो है आप लोग हाथ से न जाने दें, क्योंकि ये भर्ती प्रक्रिया बहुत तेज़ी से कंप्लीट होगी और आप लोग अगर तैयारी करते रहेंगे तो निश्चित ही आप लोगों को सफलता मिल जाएगी। तो ये रही आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और अगर आप इसी प्रकार की वीडियो चाहते हैं कि हमें सारी अपडेट वैकेंसी से जॉब से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको घर बैठे मिले, तो आप लोग चैनल को subscribe करके बेल आइकन को आप लोग जरूर दबा दीजिए, ठीक है। तो ये रही इंपॉर्टेंट अपडेट, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।